सर्वेभ्यो नमो नमः। नमस्कार। एक बार फिर से आपका स्वागत है Saral Sanskrit Sugam Sanskrit में और मैं हूं प्रतिभा दीक्षित। इस वीडियो में आज हम दशरुपक के विषय में अध्ययन करने वाले हैं। आचार्य धनञ्जय के द्वारा रचित जो महत्वपूर्ण काव्यशास्त्रीय ग्रंथ है जिसमें दशरूपकों की विषय में विस्तृत विवेचना की गई है और जो बहुत सी प्रतियोगी परीक्षाओं में सम्मिलित भी होता है, तो ऐसे दशरुपक का हम यहाँ पर एक संक्षिप्त अध्ययन करेंगे। दशरुपक जो है प्रकाशों में विभाजित है और इसके जो प्रथम प्रकाश में कुछ ऐसे महत्वपूर्ण विषयों का समावेश है जिनके विषय में अक्सर परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है। तो संपूर्ण दशरुपक का एक बिल्कुल संक्षिप्त अध्ययन हम देखेंगे कि कौन से प्रकाश में क्या वर्णित है। इसके अतिरिक्त प्रथम प्रकाश में जो महत्वपूर्ण विषयों का समावेश है उनका हम यहाँ पर विस्तृत अध्ययन करेंगे। तो आइए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं धनंजय के बारे में। आचार्य धनञ्जय जो थे उन्होंने दशरुपक नामक एक प्रमुख काव्यशास्त्रीय ग्रंथ लिखा है और ये जो इनकी रचना है वो नाट्य शास्त्र पर आधारित है। इन्होंने नाट्य शास्त्र को आधार बनाकर अपने ग्रंथ की रचना की थी। ये मालवा के जो परमार राजा मुंज हुए हैं, वाक्पति राज द्वितीय, अगर आप प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो निश्चित रूप से आपने मालवा का इतिहास भी पढ़ा होगा। तो वहां पर जो वाक्पति राज द्वितीय थे राजा मुंज, उनके राजकवि हुआ करते थे धनंजय। इनके पिता का नाम विष्णु था। कई बार इनके संबंध में भी प्रश्न आ जाता है, इधर नहीं तो आपको जीके में भी मिल सकता है क्वेश्चन, और इससे थोड़ी रुचि विषय में पैदा होती है। कोई भी जो कवि है, जो व्यक्तित्व है, जिस परिस्थितियों में रहता है, उसकी जो रचनाएं हैं उन पर उनका प्रभाव अवश्य पड़ता है। तो किसी भी रचना को जब हम पढ़ते हैं, उसके रचनाकार का अध्ययन करते हैं, तो वो किन परिस्थितियों में रहा है, किसका राजकवि था, कहाँ पर रहता था, इन सारी चीजों की झलक हमें उसकी रचनाओं में भी देखने को मिलती है। हालांकि दशरुपक जो है वो काव्यशास्त्रीय ग्रंथ है, उसमें काव्य के लक्षणों पर रूपकों के जो मुख्यतः रूपक हैं दशरुपक, उनके अंतर्गत समाहित जो तत्व हैं उनके लक्षण दिए गए हैं, उनकी विवेचना की गई है। लेकिन फिर भी इनकी जो मनोविज्ञान है उसको समझने के लिए हमें ये पता होना चाहिए कि ये मालवा के परमार राजा मुंज के आश्रित राजकवि थे। इन्होंने नाट्यशास्त्र पर आधारित रचना करी। तो अब दशरुपक जो है वो दो प्रकार से द्विधा विभाजित होती है, कारिका और वृत्ति। जैसा कि हम सभी काव्यशास्त्रीय विषयों के विषय में पढ़ते आए हैं कि ज्यादातर जो काव्यशास्त्रीय ग्रंथ हैं, जैसे साहित्य दर्पण है, काव्य प्रकाश है, ध्वन्यालोक है, उनमें कारिकाएं होती हैं, वृत्ति होती हैं, उदाहरण होते हैं। क्योंकि ये काव्यशास्त्रीय ग्रंथ हैं तो इनमें लक्षण दिए जाते हैं। जो विषय कारिका के अंतर्गत स्पष्ट नहीं होता उसको समझाने के लिए वृत्ति दी जाती है और फिर उसके उदाहरण दिए जाते हैं। तो दशरुपक जो है वो भी कारिका और वृत्ति इस प्रकार से दो इसके भाग हैं। इनमें से ऐसा माना जाता है कि जो कारिका भाग है वो धनंजय के द्वारा रचित है और जो वृत्ति है, अवलोक नामक वृत्ति, वो धनिक के द्वारा रचित है। धनिक जो इनके भाई थे धनंजय के, उन्होंने कारिकाओं को समझाने के लिए अवलोक नामक वृत्ति की रचना की, इस प्रकार माना जाता है। दशरुपक जो है वो चार प्रकाशों में विभाजित है। अब इनमें इनका जो विभाजन है काव्यशास्त्रीय ग्रंथों का, ये भी महत्वपूर्ण है क्योंकि प्रत्येक काव्यशास्त्रीय ग्रंथ का विभाजन इन्होंने अलग अलग नाम दिए हैं अध्यायों को। जैसे ये प्रकाश कहते हैं, कहीं पर उल्लास कहते हैं, कहीं पर परिच्छेद हैं, तो इस प्रकार के विभाजन देखने को मिलते हैं। तो दशरुपक चार प्रकाशों में विभाजित है। उनमें से क्रम क्रमशः जो प्रथम प्रकाश है उसमें अड़सठ कारिकाएं हैं, द्वितीय में बहत्तर कारिकाएं हैं, तृतीय के अंतर्गत छिहत्तर कारिकाएं हैं और चतुर्थ जो प्रकाश है उसके अंतर्गत चौरासी कारिकाएं हैं। तो कुल इतनी कारिकाएं दशरुपक के अंतर्गत सम्मिलित है। ये छोटा ग्रंथ है, संक्षिप्त ग्रंथ है, लेकिन इसमें बहुत सारे गूढ़ विषयों का, काव्यशास्त्रीय विषयों का बहुत अच्छा समावेश किया गया है। तो अब हम एक बार संक्षिप्त रूप से ये देखेंगे कि क्या इसकी विषय वस्तु है, किस किस प्रकाश में किस किस विषय का उल्लेख है। तो सबसे पहले प्रथम प्रकाश की बात करते हैं। इसके अंतर्गत उन्होंने नाट्य का लक्षण दिया है, रूपक का लक्षण दिया है कि क्या नाट्य होता है, अवस्थानुकृति नाट्यम। और उसके पश्चात ये दस रूपकों के नाम बताते हैं कि ये ये नाम वाले रूपक होते हैं। उसके पश्चात ये जो रूपकों के भेदक हैं, किस आधार पर रूपकों के भेदक किए जा भेद किए जाते हैं, तो उनका निर्धारण करने वाले जो तत्व हैं, तीन तत्व, कथावस्तु, नेता और रस, इनके विषय में बताते हैं। और सर्वप्रथम ये कथावस्तु का विभाजन यहाँ पर प्रस्तुत करते हैं कि कथावस्तु दो प्रकार की होती है। उसके बाद ये पंच संधियों की बात करते हैं, पंच अवस्थाओं की बात करते हैं, अर्थ प्रकृतियों का वर्णन करते हैं और और अर्थोपक्षेपक जो हैं उन उनका भी वर्णन प्रथम प्रकाश के अंतर्गत किया गया है। द्वितीय प्रकाश में नायक नायिका इत्यादि जो पात्र हैं उनका वर्णन किया गया है, नायक भेद बताए गए हैं, नायिका भेद बताए गए हैं। तृतीय प्रकाश के अंतर्गत दश रूपकों का विस्तृत वर्णन है, अर्थात प्रत्येक जो इन्होंने नामशः बताए थे प्रथम प्रकाश में, उन प्रत्येक के ये लक्षण देते हैं, उनकी जो मुख्य मुख्य विशेषताएं हैं उनके विषय में बताते हैं कि नाटक इस इस प्रकार का होता है, पांच से दस अंक उसके अंतर्गत होने चाहिए, इस तरह का नायक होना चाहिए, इन संधियों से युक्त होना चाहिए। ये सारी जो नाटकों की, प्रकरण की अर्थात रूपकों की जो विशेषताएं हैं उनका वर्णन ये तृतीय प्रकाश के अंतर्गत करते हैं। चतुर्थ प्रकाश में इनके द्वारा रस की विवेचना की गई है। अब मुख्यतः प्रथम प्रकाश के अंतर्गत जो इन्होंने विषयों का वर्णन किया है उनके विषय में हम यहाँ पर अध्ययन करेंगे। तो रूपक का लक्षण देते हुए, नाट्य का लक्षण देते हुए ये कहते हैं अवस्थानुकृति नाट्यम रूपम दृश्यतयो उच्यते रूपकम तत्समारोपात दशधा एव रसाश्रयम। कि अवस्थाओं की अनुकृति जो है, अवस्थाओं का अनुकरण जो है वो नाट्य कहलाता है। और रूपम दृश्यतयो उच्यते, और दृश्य होने के कारण, दृश्यता के कारण वो रूप कहा जाता है, क्योंकि उसमें रूपक, रूपों का समारोप अपने ऊपर जो नट आदि हैं वो कर लेते हैं, तो रूपों का आरोप करने के कारण ये रूपक कहे जाते हैं। और वो दशधा एव, वो दस ही हैं, रसाश्रयम अर्थात रस को आश्रित करके होने वाले वो रूपक दस ही हैं। तो कौन से दस रूपक हैं इनके विषय में यद्यपि आप निश्चित रूप से जानते होंगे, हमने साहित्य दर्पण के विषय में भी इसमें अध्ययन किया है। लौकिक साहित्य के अंतर्गत जो नाट्य की परंपरा का वीडियो हम लेकर आए थे उसमें भी हमने ये बात की थी कि किस प्रकार से क्या होता है। तो यहाँ पर लेकिन जिस क्रम से और जिस प्रकार दशरूपककार कहते हैं, धनंजय कहते हैं, वो है नाटकम सप्रकरणम भाणः प्रहसनम डिमः व्यायोग समवकारौ वीथि अंक इहा मृग इति। कि नाटक प्रकरण भाण प्रहसन डिम व्यायोग समवकार वीथि इहा मृग और अंक, ये दस प्रकार के रूपक होते हैं। तो ये हम बात कर चुके हैं कि अवस्थाओं का अनुकरण करने के कारण तो ये नाट्य कहलाते हैं और रूपों का आरोप करने के कारण ये रूपक कहलाते हैं। और ये दस प्रकार के होते हैं। नाट्य जो है, अगर प्रश्न आ जाता है, क्योंकि जो NET की परीक्षा है या फिर Asst Professor का एग्जाम है या DSSSB का एग्जाम है, उसमें भी इस तरह का प्रश्न आ सकता है कि प्रश्न वहां से नहीं देगा आपको कि दस प्रकार के रूपक होते हैं या क्या होते हैं, यहाँ से आ सकता है कि किसको आश्रित करके ये नाट्य होते हैं, रूपक होते हैं, तो रसों पर आश्रित नाट्य होता है। अब इसके विषय में आगे भी ये कुछ विवेचना देते हैं। अन्यवद भावाश्रयम नृत्यम नृत्यम ताल लयाश्रयम आद्यम पदार्थाभिनयो मार्गो देशी तथा परम। इसमें ये नाट्य में नृत्य और नृत्य जो तत्व हैं उनकी विवेचना भी करते हैं कि अन्य भावों पर आश्रित जो होता है वो नृत्य होता है और ताल लय पर आश्रित होता है नृत्य। इनमें से जो प्रथम है वो पदार्थों का अभिनय होता है और जो दूसरा है वो देशी होता है। इस तरह से ये नृत्य और नृत्य का भी लक्षण देते हैं। तो अगर नृत्य और नृत्य का लक्षण कभी आ जाए दशरूपकार के अनुसार तो आप कहेंगे अन्यत भावाश्रयम नृत्यम और ताल लयाश्रयम नृत्यम। अब ये जो दस रूपक इन्होंने बताए हैं, इनके भेदक बताते हैं और कहते हैं वस्तु नेता रसतेषाम भेद कहा वस्तु चद्वेधा तत्र आधिकारिकम मुख्यम अंगम प्रासंगिकम विदुः। तेषाम उन रूपकों के भेदक तीन होते हैं, वस्तु, नेता और रस। कथा वस्तु के आधार पर, जो कथा किसी भी रूपक में कही जाती है उसके आधार पर, नेता अर्थात नायक के आधार पर और रस के आधार पर, जो प्रधान रस है, अंगी रस है किसी भी रूपक में, उसके आधार पर रूपकों का विभाजन किया जाता है, भेद किया जाता है। तो इनके भेदक कितने हो गए? तीन हो गए। उनमें से वस्तु के विषय में बताते हैं, जो कथा वस्तु होती है, जो इतिवृत्त होता है, जिस कहानी की विवेचना की जाती है रूपक के अंतर्गत, उसके विषय में कहते हैं वस्तु चद्वेधा। वो वस्तु दो प्रकार की होती है, कौन कौन सी? आधिकारिकम मुख्यम अंगम प्रासंगिकम विदु। आधिकारिक और प्रासंगिक, ये दो प्रकार की वस्तु होती है। अब चूंकि देखिए बात वही है, लेकिन मैंने आपको जो कारिकाएं इनके द्वारा लिखी गई है दशरूपकार के द्वारा, आचार्य धनञ्जय के द्वारा, उनको मैंने सीधा आपको यहाँ पर लिखा है, जिससे अगर प्रश्न सीधा यहाँ से भी आ जाए तो आप कंफ्यूज ना हो, क्योंकि मैं आपको समझा तो यहाँ पर दूंगी हिंदी में, लेकिन कई बार क्या होता है कि अगर यहाँ से सीधी लाइन आ गई और आपसे पूछा वस्तु चद्वेधा, अब आपको पता है कि कथा वस्तु दो प्रकार की होती है, लेकिन अगर ये आ गया वस्तु वस्तु चद्वेधा, अब इस कौन सी वस्तु कितने प्रकार की या कौन से दो भेद हैं, इस तरह से प्रश्न आ जाए तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं। तो आपकी सुविधा के लिए और एक तरह से प्रूफ के लिए कि मैं ये मेरी तरफ से नहीं कह रही हूँ, ये दशरूपककार ने कहा है दशरुपक के अंतर्गत, तो उसके लिए मैं आपको यहाँ पर कारिकाएं भी दे रही हूँ। ये रूपक के तीन भेदक बताते हैं, वस्तु, नेता और रस। अब जो कथा वस्तु है वो दो प्रकार की होती है, आधिकारिक और प्रासंगिक। अब आधिकारिक क्या है उसके विषय में लिखते हैं, अधिकारः फल स्वाम्यम अधिकारी च तत् प्रभु तत् निवृत्तम अभिव्यापी वृत्तम स्यात् आधिकारिकम। कि फल के अधिकारी या स्वामी के लिए की गई अथवा उससे संबद्ध काव्य में व्याप्त जो वस्तु होती है वो आधिकारिक वस्तु कहलाती है। अब इसका क्या तात्पर्य है? इसका तात्पर्य है कि जो मुख्य कथानक होता है, जो मुख्य विषय वस्तु होती है किसी भी काव्य की, रूपक की, वो आधिकारिक कथा वस्तु होती है। जैसे कि रामायण है तो रामायण में यद्यपि बहुत सारे प्रसंग आते हैं, शुरू में दशरथ से प्रारंभ होता है कि उनकी चार रानियां थी, इस प्रकार इस प्रकार, लेकिन राम रामायण जो है वो राम के जीवन पर ही वस्तुतः आधारित कथा है। उसके फल के स्वामी राम है, तो फल के अधिकारी या स्वामी के लिए की गई अथवा उनसे संबद्ध जो काव्य में व्याप्त वस्तु होती है, जो संपूर्ण काव्य में व्याप्त होती है, वो आधिकारिक कथा वस्तु कहलाती है। और दूसरे प्रकार की विषय वस्तु होती है प्रासंगिक। प्रसंगतः आई हुई वस्तु जो दूसरे के प्रयोजन सिद्धि के लिए होती है अथवा जो स्वार्थ सिद्धि में सहायक होती है, वो प्रासंगिक विषय वस्तु कहलाती है। जैसे रामायण की जो कथा है उसमें छोटी छोटी बहुत सारी कथाएं आती हैं जो या तो राम की ही उपकारक हैं या फिर वो या तो वो राम की प्रयोजन सिद्धि में सहायक हैं या फिर जो उस प्रासंगिक कथा वस्तु का नायक है उसकी प्रयोजन सिद्धि में सहायक होती हैं। अब ये जो प्रासंगिक कथा वस्तु है ये भी दो प्रकार की होती है, पताका प्रासंगिक कथा वस्तु और प्रकरी प्रासंगिक कथा वस्तु। पताका क्या है तो अनुबंध सहित दूर तक चलने वाला जो वृत्तांत होता है वो पताका प्रासंगिक कथा वस्तु कहलाता है। इसमें नायक का स्वयं का भी प्रयोजन होता है। जैसे रामायण की कथा में सुग्रीव का एक प्रसंग आता है पूरा, तो वो अनुबंध सहित दूर तक चलने वाला वृत्तांत है। बहुत सारा वर्णन है सुग्रीव के विषय में कि किस प्रकार उससे भेंट होती है राम जी की। फिर उसका एक प्रसंग आता है कि वो अपने भाई से दुखी है, वो बाली से प्रतिशोध लेना चाहता है। फिर उसका बीच में काफी वर्णन है कि उसके राज्य को भी प्रदर्शित किया गया है, बाली का वध होता है, उसका राज्याभिषेक होता है, फिर किस प्रकार वो राज्य में डूब जाता है, बाद में वो श्री राम का की सहायता करता है। तो ये सारा जो अनुबंध सहित दूर तक चलने वाला वृत्तांत है, फिर वो अंत तक सुग्रीव जो है वो राम जी के साथ रहता है। तो इस तरह का जो वृत्तांत होता है वो कहलाता है प्रासंगिक पताका प्रासंगिक कथा वस्तु। इसमें नायक का स्वयं का भी प्रयोजन होता है। जैसे सुग्रीव का, ऐसा नहीं कि उसने सारे काम श्री राम की सहायता के लिए ही किए, उसका स्वयं का भी प्रयोजन था। उसने स्वयं भी राज्य की प्राप्ति की, अपनी पत्नी को प्राप्त किया, तो उसका स्वयं का भी प्रयोजन वहां पर था। दूसरे प्रकार का जो प्रासंगिक कथा वस्तु होती है वो होती है प्रकरी। प्रकरी का तात्पर्य है एक प्रदेश में रहने वाला प्रासंगिक इतिवृत्त। इसमें नायक का स्वयं का कोई प्रयोजन नहीं होता। यहाँ पर जो वो कथा आती है उससे जो मुख्य नायक है काव्य का, वो उसी की सहायता के लिए, उसी की प्रयोजन सिद्धि में सहायक होता है। उस कथा के प्रकरी प्रासंगिक कथा वस्तु का जो नायक है उसका स्वयं स्वयं का कोई प्रयोजन वहां पर सिद्ध नहीं होता। तो छोटी छोटी बहुत सारी कथाएं रामायण में इस प्रकार की हैं जिनको प्रकरी प्रासंगिक कथा वस्तु कहा जाता है। इसके विषय में दशरूपकार लिखते हैं, प्रासंगिकम अपि पताका प्रकरी भेदात द्विविधम इति आह प्रासंगिकम परार्थस्य स्वार्थो यस्य प्रसंगतः सानुबंधम पताकाख्यम प्रकरी च प्रदेश भाग। तो इसका तात्पर्य मैं आपको समझा चुकी हूँ कि जहां पर परार्थ की सिद्धि के लिए और प्रसंगतः स्वयं की सिद्धि के लिए भी जो अनुबंध सहित दूर तक चलने वाला प्रासंगिक कथावृत्त है वो पताका होता है, और किंचित प्रदेश में रहने वाला जहां पर नायक का स्वयं का कोई प्रयोजन नहीं होता वो प्रकरी कहलाता है। अब कथावस्तु के विभाजन के पश्चात ये अर्थ प्रकृतियों के विषय में बताते हैं कि कथावस्तु के विकास के लिए, किसी भी कथा को आगे बढ़ाने के लिए कुछ चीजें होती हैं कथा के अंतर्गत, अर्थ प्रकृतियां, अवस्थाएं, संधियां, जिससे उस कथा का विकास होता है। तो अब ये सबसे पहले अर्थ प्रकृतियों के विषय में बताते हैं। अर्थ प्रकृतियां क्या हैं? तो कथा वस्तु की स्थितियों की दृष्टि से जो विभाजन किया जाता है, कोई भी कथा हम कह रहे हैं वहां पर उस कथा वस्तु की जो स्थिति है, जैसे अभी कथा प्रारंभ हुई, अभी बिल्कुल बीज रूप में है, फिर उसमें थोड़ा सा और बढ़ता है, कहाँ पर क्या होता है, फल की तरफ जाते हैं, बीच में बाधाएं आती हैं, तो कथा वस्तु की स्थिति की दृष्टि से जो विभाजन किया जाता है वो अर्थ प्रकृतियां कहलाता है। अर्थ प्रकृतियां पांच प्रकार की हैं: बीज, बिंदु, पताका, प्रक्रिया और कार्य। इनमें से एक एक के विषय में बात करते हैं। तो सबसे पहले बीज को देखते हैं। बीज क्या है? अल्पमात्रम समुदिष्टम बहुधा यद विसर्पति फलावसानम यच्चैव बीजम तद अभिधीयते। अल्पमात्रम समुद्दिष्टम, अल्पमात्र रूप से जिसका निर्देश किया जाता है, और बहुधा यद विसर्पति, और जो अनेक प्रकार से फिर फैल जाती है पूरी कथा के अंतर्गत, फलावसानम यच्चैव, और जो फल के जब तक अवसान ना हो जाए, जब तक फल की प्राप्ति ना हो जाए, तब तक वो अनेक प्रकार से सामने आती रहती है। तो इस प्रकार का जो कथा वस्तु की स्थिति है वो बीज कहलाती है। सरल शब्दों में रूपक के आरंभ में अल्प रूप से निर्दिष्ट फल प्राप्ति पर्यंत अनेक रूपों में पल्लवित होने वाली जो अर्थ प्रकृति है वो बीज कहलाती है। जैसे अभिज्ञान शाकुंतलम में सबसे पहले दुष्यंत शकुंतला को देखता है, वो वन में आता है, तो वो उसकी एक बीज की अवस्था है। अब पूरी जो कथा है वो उसी पर आश्रित है कि दोनों में प्रेम होता है, फिर गांधर्व विवाह होता है, कैसे उसकी विस्मृति हो जाती है, तो वो सारा वर्णन आगे है। लेकिन अल्प मात्र में समुपदिष्ट जो है, शुरू शुरू में जो एक हल्का सा संकेत मिलता है कि दुष्यंत और शकुंतला की इसमें कथा है, और बार बाद में फिर वो पूरे उसमें पूरे रूपक के अंतर्गत वो फैलती जाती है, तो वो बीज कहलाती है। दूसरी होती है बिंदु। अवान्तर अर्थ विच्छेदे बिंदु अच्छेद कारणम किसी अन्य कथा से विच्छिन्न हो जाने पर कथानक को जोड़ने और आगे बढ़ाने के लिए जो कारण प्रस्तुत हो उसे बिंदु कहते हैं। जैसे देखिए, रामायण की कथा चल रही है, वहां पर श्री राम की कथा चल रही है। अब विश्वामित्र में जो हैं वो उस, उनको ले गए हैं वन में, वहां पर उनके साथ रहते हैं। लेकिन वहां पर जो विश्वामित्र हैं वो राम को शिक्षा देने के लिए कुछ कथाएं सुनाते हैं कि इस इस तरह से एक बार ऐसा हुआ, एक बार ऐसा हुआ। तो बीच में जो वो दूसरा कथानक आ जाता है तो उससे मुख्य कथा जो है वो टूटी हुई सी लगती है। तो उसको फिर से जोड़ने के लिए, कथानक को उस मुख्य वस्तु के साथ फिर से जोड़ने के लिए और आगे बढ़ाने के लिए जो कारण प्रस्तुत होता है उसे बिंदु कहा जाता है। तीसरा होता है पताका। पताका का तात्पर्य है प्रधान फल का सहायक प्रासंगिक जो वृत्त होता है वो पताका कहलाता है। व्यापी प्रासंगिकम वृत्तम पताका इति अभिधीयते। तो ये हम देख चुके हैं अभी कथा वस्तु के प्रसंग में कि एक ऐसा कथानक जो व्यापी होता है, अपेक्षाकृत बड़ा होता है और प्रधान फल की प्राप्ति में सहायक होता है, ऐसा जो प्रासंगिक वृत्त है वो पताका होता है। प्रकरी क्या होता है? तो प्रासंगिकम प्रदेशस्थम चरितम प्रकरी मता। प्रासंगिक रूप में आया अल्प वृत्त जिसके नायक का अपना कोई लक्ष्य नहीं रहता वो प्रकरी कहलाता है। जैसे छोटी सी एक कथा आ गई, शबरी के विषय में एक कथा आ गई कि शबरी ने बेर खिलाए इस तरह से, तो जहां पर प्रदेश मात्र में एक छोटा सा कुछ आ गया प्रसंग और उसमें नायक का अपना कोई लक्ष्य नहीं है तो वो प्रकरी कहलाता है। और अंतिम अर्थ प्रकृति होती है कार्य। कार्य का क्या तात्पर्य है? साध्य एवं फल जिसकी प्राप्ति के लिए सभी उपाय किए गए हैं वो कार्य कहलाता है। तो यहाँ पर आप कार्य का तात्पर्य उद्यम से ना समझें, जो अर्थ प्रकृति है वहां पर कार्य का तात्पर्य होता है ऐसा साध्य, ऐसा फल जिसकी प्राप्ति के लिए सभी उपाय आरंभ किए गए थे, प्रारंभ कथा जहां से होती है जिस अंत के लिए, वो कार्य कहलाता है। इसके विषय में दशरूपककार लिखते हैं, अपेक्षितम तु यत् साध्यम आरंभो यत् निबंधनः समापनम तु यत् सिद्धई तत् कार्यम इति सम्मतम। जिसकी सिद्धि पर कार्य समाप्त हो जाता है, उद्यम समाप्त हो जाता है, वो कार्य कहलाता है। तो ये थी अर्थ प्रकृतियां। अब अर्थ प्रकृतियों के पश्चात अवस्थाओं की बात करते हैं। तो जो अर्थ प्रकृतियां थी वो कथा वस्तु का स्थिति की दृष्टि से विभाजन था, और अवस्थाओं का तात्पर्य ये है कि जो कथा वस्तु है उसका नायक की दृष्टि से, नायक जो फल की प्राप्ति के लिए विभिन्न कार्य करता है, प्रारंभ करता है, सोचता है, तो उस दृष्टि से जो कथानक का विभाजन है वो अवस्थाएं कहलाता है। तो अवस्थाएं भी पांच होती हैं। आप ये जो विषय मैं यहाँ पर पढ़ा रही हूँ ये परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। आप कोई भी प्रतियोगी परीक्षा दे रहे हैं जिसमें काव्यशास्त्र सम्मिलित है तो इस तरह के प्रश्न पूरी पूरी तरह से आने की संभावना है। पांच अवस्थाओं के विषय में, पांच अर्थ प्रकृतियों के विषय में, संधियों के विषय में, कथा वस्तु के विषय में अगर दशरुपक आपके सिलेबस में नहीं है तो भी प्रश्न पूछे जाते हैं, क्योंकि ये ऐसे विषय हैं जो सारे ही लगभग काव्यशास्त्रीय ग्रंथों में है। अब कहीं पर ये ज्यादा प्रचलित हो गए किसी ग्रंथ के विषय में तो उसका स्पेशली पढ़ा दिया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि अवस्थाएं बस धनंजय ने ही पांच मानी है, साहित्य दर्पणकार उसको चार मानते हैं, नहीं। अवस्थाएं नाट्य में पांच ही होती है, साहित्य दर्पणकार भी पांच ही मानते हैं, और भी जो हैं सभी पांच मानते हैं। वक्रोक्ति जीवितम है, जितने भी काव्यशास्त्रीय ग्रंथ हैं जो इनकी चर्चा करते हैं तो ये समान ही रहेंगे, इनमें कोई परिवर्तन नहीं आएगा। परिवर्तन मात्र इतना होता है कि इनका लक्षण बताते हुए आचार्य अपने अनुसार थोड़ा-थोड़ा शब्दों में परिवर्तन कर देते हैं, तो बस वही इतना मात्र अंतर है। तो अवस्थाएं पांच होती हैं जो कि नायक के कार्य की दृष्टि से विभाजित होती हैं। ये पांच होती हैं आरंभ, प्रयत्न, प्राप्त्याशा, नियताप्ति और फलागम। तो जहां पर नायक के अंतर फल की प्राप्ति के लिए उत्सुकता मात्र होती है, जहां पर उसने कार्य प्रारंभ नहीं किया, केवल उसके मन में ही वो एक उत्सुकता है उसके विषय में, वो आरंभ कहलाता है। प्रयत्न का तात्पर्य है उद्योग करना, उस विषय में प्रयत्नशील हो जाना, अपने कार्य आरंभ कर देना, वो दूसरी अवस्था होती है और वो प्रयत्न कहलाती है। तीसरी अवस्था होती है प्राप्त्याशा। अब जब कार्य प्रारंभ कर दिया तो उसमें आपको विघ्न भी आएंगे या उसमें आपको सहायक भी मिलेंगे, तो उपाय और अपाय के साथ अर्थात विघ्नों के साथ फल के प्रति जो शंका हो जाती है, जैसे आप किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं, वैकेंसी निकली है, जीआईसी की वैकेंसी निकली है या किसी Asst Professor की वैकेंसी है या आरपीएससी की किसी फर्स्ट ग्रेड की, कुछ भी आप मान लीजिए, TGT, PGT, किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की आप तैयारी करना चाहते हैं, तो जैसे ही वैकेंसी निकली सबसे पहले आपके लिए आपके मन में एक उत्सुकता होती है कि क्यों ना मैं, मैं भी इसकी तैयारी करूं, मैं इसमें अपना सिलेक्शन करवा सकता हूं, ऐसा ऐसा होगा। तो वो जो उत्सुकता मात्र होती है वो आरंभ होता है। उसके पश्चात जब आप फॉर्म भर देते हैं, वैकेंसी को देखते हैं, उसमें फॉर्म फिल करते हैं, अपनी पुस्तकें लाते हैं, तो उसमें जब आप फॉर्म फिल कर देते हैं, आप अपना परीक्षा का जो फॉर्म है वो भर देते हैं, वो प्रयत्न कहलाता है। आपने उसके संबंध में अपना उद्योग जो है, उद्यम जो है, उसको प्रारंभ कर दिया है। अब आपने फॉर्म भर दिया, अब आप सिलेबस देखते हैं, किताबें इकट्ठा करना चालू करते हैं, तो हो सकता है किसी किताब का अंश कोई आपको प्राप्त ना हो। अगर आपने सारी किताबें इकट्ठी कर ली तो उसके बाद कुछ विषय ऐसे होते हैं जो आपको बहुत अच्छे से आ रहे हैं, तो आपको अच्छा लगेगा, अरे वाह वाह ये तो मैं कर सकता हूँ, बहुत आसान है। लेकिन कुछ विषय ऐसे भी हो सकते हैं जिनको देखकर आपको लगेगा अरे नहीं ये तो बहुत मुश्किल है, मैं इसको कैसे कर पाऊंगा। तो जहां पर उपाय और अपाय के साथ फल के प्रति शंका उत्पन्न हो जाती है कि पता नहीं मैं कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा, वो होता है प्राप्त्याशा। चौथी अवस्था होती है नियताप्ति, जहां पर जैसे आपने परीक्षा कक्ष में आपने सारी तैयारी कर ली, आपकी परीक्षा हो गई, तो आप जब परीक्षा देकर आ गए तो आपके मन में एक फल प्राप्ति का निश्चय हो जाता है कि हाँ मैं पास हो जाऊंगा, मेरा ऐसा लगता है कि अच्छा गया है एग्जाम और मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। तो वो जो फल प्राप्ति का निश्चय है वो नियताप्ति कहलाता है। और जब फल प्राप्त हो जाता है, आपका रिजल्ट आ गया, आपका सिलेक्शन हो गया, आपका नाम आ गया है मेरिट लिस्ट में, तो वो होता है फलागम। तो नायक के कार्य के आधार पर ये पांच अवस्थाएं होती हैं, आप इन्हें अच्छे से याद रखिए। आरंभ, प्रयत्न, प्राप्त्याशा, नियताप्ति और फलागम। तो समझा मैं आपको चुकी हूँ ये क्या क्या है। आप एक बार जो दशरुपक लिखते हैं पंक्तिशय उसको भी एक बार देख लेते हैं। अवस्था पंच कार्यस्य प्रारब्धस्य फलार्थी भी आरंभ यत्न प्राप्त्याशा नियताप्ति फलागमः। कार्य को प्रारंभ करने वाले जो फल की इच्छुक हैं, फलार्थी हैं, उसकी पांच अवस्थाएं होती हैं, आरंभ, यत्न, प्राप्त्याशा, नियताप्ति और फलागम। उनमें से आरंभ क्या है? तो औत्सुक्य मात्रम आरंभः फल लाभाय भूयसे, फल के लाभ के लिए जो उत्सुकता मात्र होती है वो आरंभ होता है। प्रयत्नः तु तत्प्राप्तौ व्यापारो अति अति त्वरान्वितः, जहां पर प्रयत्न किया जाता है उसकी प्राप्ति के लिए और वहां पर अप्राप्त ही रहता है यद्यपि, लेकिन प्रयत्न आपने प्रारंभ कर दिया है तो वो प्रयत्न अवस्था होती है। उपाय अपाय शंकाभ्याम प्राप्त्याशा प्राप्ति संभवः, जहां पर विघ्न आते हैं, कुछ सहायक भी मिलते हैं, तो वहां पर जहां पर आपको किंचित आशा होती है लेकिन आपको फल की प्राप्ति निश्चित नहीं है, वो अवस्था प्राप्त्याशा कहलाती है। अपाया अभावतः प्राप्ति नियताप्ति सुनिश्चिता, जहां पर अभावों, अपायों का, विघ्नों का, बाधाओं का अभाव हो जाता है और प्राप्ति नियताप्ति सुनिश्चिता, जहां पर फल की प्राप्ति सुनिश्चित हो जाए। और अंतिम होता है फलागम, समग्र फल संपत्ति फल योगो यथोदितः, जहां पर फल योग उदित होकर फल प्राप्त हो जाए वो फलागम कहलाता है। इसके पश्चात ये संधियों की बात करते हैं तो संधियां भी पांच ही मानी गई हैं नाट्य के अंतर्गत, रूपक के अंतर्गत।
इसके विषय में दशरूपकार लिखते हैं, अर्थ प्रकृतयः पंच पंच अवस्था समन्वितः यथा संख्येन जायन्ते मुखाद्यः पंच संधयः। पांच अर्थ प्रकृतियां और पंच अवस्थाएं समन्वित जब हो जाती हैं, सम्मिलित रूप से, यथा संख्येन जायते, उसी संख्या में जब उत्पन्न होती हैं, अर्थात पंच अर्थ प्रकृतियां और पंच अवस्थाएं जब मिलकर पांच इस तरह से होती हैं तो मुख आदि पांच संधियां होती हैं। इसका क्या तात्पर्य है, संधियां किसे कहा जाता है? जहां पर अर्थ प्रकृति और अवस्था का सम्मिश्रण होता है वो संधि कहलाता है। अब संधि का एक लक्षण देते हैं दशरूपकार और क्या कहते हैं, अंतरैकार्थ संबंधः संधिरेकान्वये सति। अर्थात किसी एक प्रयोजन से परस्पर संबद्ध जो हैं, अन्वित जो हैं, ऐसे कथांशों का जब किसी अवान्तर प्रयोजन से संबंध दिखाया जाता है तो इसे संधि कहते हैं। अर्थात एक कथा में बहुत सारे कथांश आ रहे हैं, लेकिन वो सारे किसी एक प्रयोजन से ही संबद्ध हैं, तो जब किसी अवान्तर प्रयोजन से उनका संबंध दिखाया जाता है तो वो संधि कहलाता है। और ये जो संधियां हैं ये पांच अर्थ प्रकृतियों और पांच अवस्थाओं के परस्पर योग से बनती हैं, तो योग को भी संधि कहते हैं, इसलिए इनको संधि कहा जाता है। तो अगर प्रश्न आता है संधि का कारण क्या माना जाता है काव्य शास्त्र के अंतर्गत, तो आप कहेंगे पांच अर्थ प्रकृतियों और पांच अवस्थाओं का परस्पर योग। अब जो मुखाद्या पंच संध्या यह कहा है कि मुखादि पांच संधियां होती हैं, तो वो कौन सी पांच हैं? मुख, प्रतिमुख, गर्भ, विमर्श और निर्वहन। ये पांच प्रकार की संधियां होती हैं। सबसे पहले मुख संधि के विषय में बात करते हैं तो नाना प्रकार के रसों को उत्पन्न करने वाली बीजोत्पत्ति जहां पाई जाती है वो संधि मुख संधि कहलाती है। इसके अंतर्गत बीज जो अर्थ प्रकृति है और आरंभ जो कि कार्यावस्था है, इन दोनों का संयोग जहां पर होता है वो मुख संधि कहलाती है। मुखम बीज समुत्पत्ति नानार्थ रस संभवा अंगानि द्वादश एतस्य बीजारंभ समन्वयात्। बीज और आरंभ के समन्वय से जहां पर बीजों बीजोत्पत्ति पाई जाती है, किसकी बीजोत्पत्ति? नाना प्रकार के रसों को उत्पन्न करने वाली, वो कहलाती है मुख संधि। और इसके द्वादश अंग होते हैं। तो इसके अंगों के विषय में यद्यपि बहुत प्रश्न पूछा नहीं जाता, लेकिन फिर भी कुल कितने अंग होते हैं संधियों के, इस तरह का प्रश्न आ जाता है। तो ये जो पांच संधियां हैं इनके भेद हैं, इनके अंग हैं, तो कुल चौसठ अंग संधियों के होते हैं, इसको आप याद रखिए। उनमें से जो मुख संधि है उसके बारह अंग माने गए हैं।
मुख संधि किस किस का समन्वय होती है, इस तरह का प्रश्न भी आता है। तो जो प्रथम अर्थ प्रकृति है बीज और जो प्रथम अवस्था है आरंभ, उन दोनों का जो समन्वय है वो, वो मुख संधि कहलाता है। इसके उपक्षेप, परिकर इत्यादि बारह अंग माने गए हैं। दशरूपकार प्रत्येक के विषय में विशद विवेचन करते हैं, उदाहरण सहित बताते हैं, लेकिन यद्यपि परीक्षा की दृष्टि से ये अंग इतने महत्वपूर्ण नहीं है तो यहाँ पर मैंने नामशः इनका उल्लेख करके इनको छोड़ दिया है। अब जैसे आप नाटक में उदाहरण से समझ सकते हैं, दशरूपकार जो हैं वो ज्यादातर रत्नावली के और वेणी संहार के उदाहरण देते हैं, लेकिन यहाँ पर आप जो प्रसिद्ध नाटक है संस्कृत साहित्य का अभिज्ञान शाकुंतलम, उससे समझ सकते हैं कि प्रथमांक से जहां से कथा प्रारंभ होती है नाटक की, वहां से द्वितीयांक में जो सेनापति प्रस्थान कर जाता है वहां तक की जो घटनाएं हैं वो मुख संधि होती है। जहां पर नाना रसों की उत्पत्ति का बीज रूप रहता है वो मुख संधि होती है। दूसरी संधि होती है प्रतिमुख संधि, जहां कथानक दृष्ट और नष्ट की स्थिति में होता है। ऐसा जो लक्षण है वो दिया गया है किसी अन्य ग्रंथ में, नाट्यशास्त्र में। दशरूपक क्या क्या कहते हैं इस विषय में, प्रतिमुख संधि के विषय में ये कहते हैं बीज का किंचित लक्ष्य और किंचित अलक्ष्य के रूप में प्रकाशन हो जाना, अर्थात बात वही है जहां पर कथानक कहीं दृष्ट होता है कहीं नष्ट होता है, तो वो जो अवस्था है, वो जो संधि है, वो प्रतिमुख कहलाती है। तो बिंदु, अर्थ प्रकृति और प्रयत्न अवस्था के संयोग से प्रतिमुख संधि होती है। लक्ष्य अलक्ष्य तयोद्भेद तस्य प्रतिमुखम भवेत बिंदु प्रयत्नानुगमात अंगानि अस्य त्रयोदश। इसके कितने अंग होते हैं? तेरह अंग इसके होते हैं। और किस किस के समन्वय से ये होती है? तो बिंदु और प्रयत्न के संयोग से प्रतिमुख संधि होती है। जैसे अभिज्ञान शाकुंतलम में जो सेनापति के प्रस्थान के बाद का जो घटनाक्रम है द्वितीय अंक में, जहां पर राजा और विदूषक का संवाद है, वहां से लेकर और तृतीय अंक तक की जो कथा है वो प्रतिमुख संधि के अंतर्गत आती है। तीसरी संधि है गर्भ संधि। तो गर्भ तु दृष्ट नष्टस्य बीजस्य अन्वेषणं मुहुः द्वादशांकः पताका शात न वा शात प्राप्ति संभवः। जो बीज प्रतिमुख संधि में बार बार दृष्ट और नष्ट होता रहता है, कभी दिखता है कथानक, कभी नष्ट हो जाता है, तो उस दृष्ट नष्ट बीज का बार बार अन्वेषण करना वो गर्भ संधि कहलाता है। इसके बारह अंग होते हैं और पताका और प्राप्त्याशा इनके संयोग से, समन्वय से गर्भ संधि होती है। इनका जो समन्वय है वो गर्भ संधि कहलाता है। इसकी एक विशेषता है कि पताका शात न वा, कहीं कहीं पताका नहीं भी रहती। तो जैसे प्रत्येक संधि में अर्थ प्रकृति और अवस्थाओं का योग हो रहा है तो गर्भ संधि में पताका और प्राप्त्याशा का संयोग होता है, लेकिन यहाँ पर कभी-कभी पताका नहीं भी होती। रूपक का जो प्रधान फल है वो इसके अंतर्गत गर्भित रहता है, इसमें छुपा रहता है, इसके गर्भ में होता है, इसलिए इसको गर्भ नाम दिया गया है। तो अभिज्ञान शाकुंतलम में जो चतुर्थ अंक है वहां से और शकुंतला के मुख से जो गौतमी पर्दा हटा देती है पांचवें अंक में, जहां पर स्मृति नहीं होती दुष्यंत को और गौतमी के द्वारा शकुंतला का पर्दा हटाया जाता है, तो वो जो विवरण है वो सारा गर्भ संधि के अंतर्गत आता है। चौथी संधि होती है विमर्श संधि। गर्भ संधि की अपेक्षा बीज का अधिक विस्तार हो जाता है यहाँ पर, फिर भी उसके फलोन्मुख होने में बाधाएं रहती हैं। फल प्राप्ति के विषय में यहाँ क्रोध, दुख या लोभ से विचार किया जाता है तथा बीज का निर्भेद होता है। इसके तेरह अंग होते हैं। तो जो चतुर्थ अर्थ प्रकृति है प्रक्रिया और चतुर्थ अवस्था है नियताप्ति, इन दोनों का जो संयोग है वो विमर्श संधि कहलाता है। यद्यपि गर्भ संधि की अपेक्षा बीज का विस्तार अधिक होता है, लेकिन फल प्राप्ति यहाँ पर पूर्ण रूप से नहीं होती। उसके विषय में क्रोध से, दुख से या लोभ से विचार किया जाता है। इसके तेरह अंग होते हैं। इसके विषय में दशरूपकार लिखते हैं, क्रोधेन अवमृशेत यत्र व्यसनात् वा विलोभनात् गर्भ निर्भिन्नम बीजार्थः सो अवमर्श इति स्मृतः। तो अभिज्ञान शाकुंतलम का जो षष्ठ अंक है उसमें आपको अवमर्श या विमर्श संधि दिखाई देगी। अंतिम संधि होती है निर्वहण, जहां पर निर्वहण हो जाए, समाप्ति हो जाए, फल की प्राप्ति हो जाए, वो होती है निर्वहण संधि। बीजवंतो मुखाद्यर्था विप्रकीर्णा यथाथम एकार्थ्यम उपनीयन्ते यत्र निर्वहणम ही तत्। सभी विच्छिन्न कथाएं जहां पर समेट ली जाती हैं, सभी प्रयोजन पूर्ण होकर फल की प्राप्ति हो जाती है और बीज और मुख में जो अर्थ विस्तारित किया गया था उसका प्रधान फल में अन्वय हो जाता है। ऐसा जो संधि है वो निर्वहण संधि कहलाती है, अर्थात जहां पर पूर्ण रूप से फल की प्राप्ति हो जाती है वो निर्वहण संधि होती है। इसके संधि, विबोध, ग्रथन इत्यादि चौदह भेद होते हैं। इसका जो अंत है वो प्रशस्ति से होता है, जिसको भरत वाक्य संस्कृत नाट्य में कहा जाता है। तो इसके अंतर किस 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 का संयोग होता है? अंतिम जो अर्थ प्रकृति है कार्य उसका, और अंतिम अवस्था फलागम, इनका संयोग जो है वो निर्वहण संधि होता है। तो एक बार संक्षिप्त रूप से हम इन पांचों को देख लेंगे। मुख संधि में बीज और आरंभ का समन्वय होता है और इसके होते हैं बारह अंग। द्वितीय प्रतिमुख संधि में बिंदु और यत्न, इनका समन्वय होता है, संयोग होता है और इसके तेरह अंग होते हैं। पताका और प्राप्त्याशा का जो समन्वय है वो गर्भ संधि होती है, इसके बारह अंग होते हैं।
प्रक्रिया और नियताप्ति, इनका समन्वय होता है विमर्श संधि, इसके तेरह अंग होते हैं। और कार्य और फलागम, इनका जो संयोग है वो निर्वहन संधि होता है और इसके चौदह अंग होते हैं। तो कुल चौसठ अंग पंच संधियों के होते हैं। कई बार इसके संबंध में भी प्रश्न आ जाता है, तो इसे भी आप याद रखिए। और ये महत्वपूर्ण है इसके विषय में कि कौन सी संधि में किस किस का संयोग होता है। तो अगर आपको पांच अर्थ प्रकृतियां और panch avashthae क्रम से याद हैं तो आप इनको आराम से बता सकते हैं, अगर पांच संधियां आपने क्रम से याद की हैं तो। अब इतना अर्थ प्रकृतियों, अर्थ अर्थावस्थाओं और संधियों के विवेचन के पश्चात दशरूपककार पुनः वस्तु पर आते हैं और फिर से उसका विभाजन करते हैं अभिनय या अभिव्यक्ति के आधार पर, और कहते हैं कि वो जो वस्तु है वो पुनः द्विधा विभाजित होती है। कौन कौन सी? तो सूच्य वस्तु और दृश्य श्रव्य वस्तु। ये किसके आधार पर भेद किया गया है? अभिनय के आधार पर, या जो अभिव्यक्ति नाट्य में की जाती है, रूपक में जो अभिव्यक्ति की जाती है। तो कुछ कथा वस्तु तो ऐसी होती है जो केवल मात्र सूचना देने योग्य होती है, उसको कहते हैं सूच्य। और जिसको देखा जाता है, सुना जाता है, जिसका मंच पर मंचन होता है, वो जो वस्तु होती है वो कहलाती है दृश्य श्रव्य। सूच्य का लक्षण देते हुए कहते हैं नीरसो अनुचित अनुचितः तत्र संसूच्यो वस्तु विस्तरः। जो नीरस और अनुचित, जो शास्त्र वर्जित है, इस प्रकार की जो वस्तु है जहां पर रस का अभाव है, कोई रस नहीं है, या फिर जो शास्त्र में वर्जित हैं जैसे कि चुंबन इत्यादि के दृश्य हैं, युद्ध के दृश्य हैं, तो इस प्रकार की जो वस्तु होती है वो सूच्य कहलाती है। और दृश्य तु मधुरोदात रस भाव निरंतरः, जो मधुर और उदात्त है, जिसमें रस और भाव निरंतर बहते रहते हैं, अर्थात ऐसी विषय वस्तु जो मधुर भी है, जिसमें नैतिक नैतिक शिक्षाएं भी मिलती हैं, जो नैतिक है, शास्त्र की दृष्टि से सही है, जो रस और भावों से परिपूर्ण है, ऐसी जो वस्तु है वो दृश्य कहलाती है। अब पुनः ये सूच्य के विषय में बताते हैं कि अर्थोपक्षेपकई सूच्यम पंच भी प्रतिपादयेत। वो जो सूच्य विषय वस्तु है उसको अर्थो अर्थोपक्षेपक के द्वारा पांच प्रकार से प्रतिपादित किया जाता है, पांच प्रकार का वो होता है। तो वो जो संसूच्य विषय वस्तु है जिसको केवल मात्र सूचित करना है, जिसका मंचन नहीं करना, जिसको दिखाना नहीं है, सुनाना नहीं है नाट्य में, वो अर्थोपक्षेपक कहलाता है, जहां पर केवल मात्र अर्थ का क्षेपण किया जाए, केवल उसके विषय में सूचना दी जाए, तो वो जो है अर्थोपक्षेपक वो पांच प्रकार का होता है। कौन कौन सा?
विषकंभक चूलिका अंकस्य अंकावतारक प्रवेशकई। विष्कंभक, चूलिका, अंकाश्य, अंकावतार और प्रवेशक, ये पांच प्रकार का अर्थोपक्षेपक होता है। तो आपसे पूछे कोई अर्थोपक्षेपक क्या होता है, तो संसूच्य विषय वस्तु जिसको केवल मात्र सूचित किया जाता है वो अर्थोपक्षेपक होता है और वो पांच प्रकार का होता है। अब इनमें से विष्कंभक क्या है, चूलिका क्या है, तो इसके विषय में देखते हैं। सर्वप्रथम बात करते हैं विष्कंभक के विषय में। वृत्तवर्तिष्यमाणाम कथांशानाम निदर्शकः संक्षेपार्थ तु विष्कंभो मध्यपात्र प्रयोजितः। वृत्तवर्तिष्यमाणाम, भूत या भविष्य में होने वाली जो घटनाएं हैं उनका कथांशानाम, उन कथांशों का निदर्शक जो होता है, और कैसा निदर्शक, संक्षेपार्थ तु, संक्षेप में निदर्शन करने वाला, वो विष्कंभक कहलाता है और वो मध्य श्रेणी के पात्रों के द्वारा प्रयोग किया जाता है। इसका क्या मतलब समझे आप, जो घटनाएं या तो भूतकाल में हो चुकी हैं या भविष्य में होने वाली हैं, उनका संक्षेप में निदर्शन करने वाला जो होता है वो विष्कंभक कहलाता है और ये मध्य श्रेणी के पात्रों के द्वारा प्रयोजित होता है। एकानेक कृतः शुद्धः संकीर्णो नीच मध्यमयी। ये जो विष्कंभक है ये पुनः दो प्रकार का होता है, शुद्ध विष्कंभक और संकीर्ण विष्कंभक। शुद्ध विष्कंभक क्या होता है, जो एक अनेक, एक ही श्रेणी के अनेक पात्रों के द्वारा, अर्थात मध्यम श्रेणी के पात्रों के द्वारा जो केवल संस्कृत बोलते हैं उनके द्वारा जो अर्थ निदर्शित किया जाता है वो शुद्ध विष्कंभक कहलाता है। और जहां पर नीच और मध्यम पात्रों के द्वारा समन्वित रूप से अर्थ का निदर्शन किया जाता है संक्षेप में, प्राकृत और संस्कृत दोनों भाषाओं में, क्योंकि जो नीच श्रेणी के पात्र हैं वो प्राकृत बोलते हैं और मध्यम श्रेणी के पात्र बोलते हैं संस्कृत। तो नीच और मध्यम पात्रों के द्वारा जहां पर अर्थ का उपक्षेपण किया जाता है वो संकीर्ण विष्कंभक कहलाता है। दूसरा होता है प्रवेशक। तो इसके विषय में दशरूपकार लिखते हैं, तद्वद एव अनुदातो उक्तया नीच पात्र प्रयोजितः प्रवेशो अंक द्वयस्य अंतः शेषार्थस्योपसूचकः। तदेववत उसके उसके समान ही होता है। किसके समान? विष्कंभक के समान ही। विष्कंभक के समान ही भूत और भविष्य की घटनाओं का ये सूचक होता है। नीच पात्र प्रयोजित और निम्न कोटि के जो पात्र हैं उनके द्वारा प्रयुक्त किया जाता है। और तीसरी इसकी क्या विशेषता है? अंक द्वयस्य अंतः, दो अंकों के बीच में ही रखा जाता है। तो ऐसा जो शेष अर्थ की सूचना देने वाला होता है वो प्रवेशक कहलाता है। दो अंकों के बीच में रखने का तात्पर्य ये है कि इसका प्रयोग प्रथम अंक के पूर्व में नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ये केवल दो अंकों के बीच में ही रखा जाता है। लेकिन जो विष्कम्भक है, जहां पर भूत और भविष्य की घटना बताई जाती है मध्यम श्रेणी के पात्रों के द्वारा, वो प्रथम अंक से पहले भी हो सकता है, क्योंकि उसके विषय में ऐसी कोई शर्त नहीं है कि उसे दो अंकों के बीच में ही रखा जाए। तो यहाँ पर भी भूत और भविष्य की घटनाओं की ही सूचना होती है, लेकिन एक तो बात यह है कि निम्न कोटि के पात्रों द्वारा ये प्रयुक्त होता है और दूसरी बात यह है ये दो अंकों के बीच में ही होता है। तीसरा अर्थोपक्षेपक होता है चूलिका। चूलिका का तात्पर्य पर्दा है या छिपकर करना है। चूड़ी के पीछे अगर आप राजस्थानी की लोकल लैंग्वेज भी समझते हैं तो वहां पर एक होता है चूड़ी के पीछे। चूली मतलब दरवाजे के पीछे छिपकर। तो इसके विषय में दशरूपककार कहते हैं अंतर्जवनिका संस्थई चूलिका अर्थस्य सूचना। नेपथ्य से अर्थात पर्दे के पीछे बैठे जो पात्र हैं उनके द्वारा घटना विशेष की सूचना जहां पर दी जाती है वो चूलिका कहलाता है। वहां पर पात्र मंच पर नहीं आते, पर्दे के पीछे से ही जहां से सूचना होती है तो वो चूलिका कहलाता है। चौथा होता है अंकाश्य, जिसको अंकमुख भी कहते हैं। अंकांत पात्रई अंकाश्य अंकाश्यम छिन्नांकाश्य अर्थ सूचनात्। अंक की समाप्ति के समय उस अंक में प्रयुक्त जो पात्र हैं उन्हीं के द्वारा विच्छिन्न कथानक की सूचना देना अंकाशय या अंकमुख होता है। जैसे किसी एक अंक का मंचन कर दिया, उसमें जो नाट उसमें जो पात्र थे वो ही पात्र अगर किसी विच्छिन्न कथानक की सूचना देते हैं अंक की समाप्ति पर तो वो अंकाशय कहलाता है या अंकमुख कहलाता है। और पांचवा होता है अंकावतार। ये क्या है? अंकावतारस्तु अंकांते पातो अंकस्य अविभागतः। अंक के अंत में मंचस्थ पात्रों के द्वारा आगामी अंक की घटना की सूचना देना वो कहलाता है अंकावतार। इसमें पूर्व अंक की कथा वस्तु का विच्छेद किए बिना ही अन्य अंक की कथा चलती है। जैसे बहुत सारे नाटक अगर आपने पढ़े होंगे तो वहां पर आप देखते होंगे कि जैसे ही अंक समाप्त होता है बस इतना सा कथन कर दिया जाता है कि अरे राजा आ रहा है, इतना सा बोल दिया। अब अगले अंक में कथा वहां से प्रारंभ होती है कि राजा वन में आ रहा है, अब आगे क्या होगा। तो अंक के अंत में जो मंचस्थ पात्र हैं उन्हीं के द्वारा जब आग, आगामी अंक की घटना की सूचना दी जाती है वो अंकावतार कहलाता है। अंकावतार का तात्पर्य है अंक का अवतरण कर देना, थोड़ा सा हल्का मात्र उसकी तरफ संकेत कर देना कि अगले अंक में क्या होने वाला है, तो ये कहलाता है अंकावतार। अब इसके पश्चात पुनः वस्तु के भेद दशरूपकार करते हैं और वो करते हैं नाट्य धर्म की दृष्टि से। नाट्य धर्म की दृष्टि क्या है? संवाद के आधार पर जो संवाद बोले जाते हैं, जो पात्रों के द्वारा वचन बोले जाते हैं, उनके आधार पर भी वस्तुओं के भेद होते हैं। तो वो तीन प्रकार के होते हैं। त्रिधा विभाजन किया जाता है नाट्य धर्म की दृष्टि से। देखिए, आपको कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं है। अगर प्रश्न आता है इस तरह से कि वस्तु कति विधा, वस्तु कितने प्रकार की होती है, तो आप बोलेंगे दो प्रकार की, आधिकारिक कथा वस्तु, प्रासंगिक कथा वस्तु। अगर प्रश्न आता है नाट्य धर्म की दृष्टि से कथा वस्तु कितने प्रकार की है या संवाद की दृष्टि से कथा वस्तु कितने प्रकार की है, तो आप कहेंगे त्रिधा, तीन प्रकार की। और अगर प्रश्न आता है कि अभिनय की दृष्टि से, अभिव्यक्ति की दृष्टि से नाट्य वस्तु कितने प्रकार की होती है, तो वो भी दो प्रकार की होती है। तो अगर केवल मात्र पूछा जाए वस्तु कति विधा, तो आप कहेंगे दो प्रकार की। लेकिन अगर स्पेशली आपसे पूछा जाए कि नाट्य धर्म की दृष्टि से विषय वस्तु के कितने भेद माने हैं दशरूपककार ने, तो आप कहेंगे तीन। वो तीन कौन कौन से हैं? सर्वश्राव्य, नियत श्राव्य और अश्राव्य। अब इनके नाम से ही आप समझ गए होंगे। सर्वश्राव्य का तात्पर्य है ऐसी वस्तु जिसको सभी लोग सुने, मंच पर स्थित पात्र भी सुने, जो दर्शक उसको देखने आए हैं, जो सामाजिक हैं उनको भी सुने। तो इस प्रकार की विषय वस्तु जो सभी के सुनने योग्य होती है, जिसके श्रोता सभी लोग होते हैं, वो सर्वश्राव्य होती है। एक होती है नियत श्राव्य, जिसके सुनने वाले कुछ निश्चित लोग होते हैं। जैसे मंच पर चार पात्र हैं, अब उनमें से एक पात्र कुछ इस तरह से कहता है कि ऐसा लगता है कि वो उन तीन पात्रों को नहीं सुना, केवल हमें सुना है। एक निश्चित वर्ग को सुनाने के लिए जो विषय वस्तु होती है वो नियत श्राव्य होती है। वो दो प्रकार की होती है, जनांतिक और अपवारित। जनांतिक का तात्पर्य ये है कि हाथ बीच में करके बात करना, जैसे उसके दो पात्र हैं मंच पर, तो दूसरे पात्र की तरफ हाथ बीच में लगा लेना और फिर दर्शकों की तरफ कुछ बोलना। तो दर्शक इससे ये समझेंगे कि केवल मात्र हमें सुन रहा है, जो बगल में पात्र है उसको नहीं सुन रहा। तो ये होता है जनांतिक। और दूसरा होता है अपवारित, मुख फेर कर दूसरे व्यक्ति से गुप्त बात करना। जैसे तीन लोग हैं या फिर दर्शक हैं, दर्शक बैठे हैं, तो जो दूसरा पात्र है, अगर तीन है तो दूसरे पात्र की तरफ से मुख फेर कर कोई गुप्त बात, रहस्य की बात बताना, वो होता है अपवारित। और तीसरा जो वस्तु भेद है वो है अश्राव्य। अश्राव्य का तात्पर्य है कि दर्शकों के अतिरिक्त वक्ता ही जिसका श्रोता होता है कि अब स्वागत का मतलब ये नहीं है कि बस जो वक्ता है वो ही वो सुने, फिर तो मंचन का कोई अर्थ ही नहीं। अगर पात्र ने कुछ बोला ही नहीं तो दर्शक तक कैसे पहुंचेगा, मंचन ही नहीं हो पाएगा। तो स्वगत का तात्पर्य ये नहीं कि केवल मात्र वक्ता को ही सुने, स्वगत का तात्पर्य ये है कि दर्शकों के अतिरिक्त वक्ता ही जिसका श्रोता होता है, ऐसी जो वस्तु होती है वो अश्राव्य कहलाती है। उसको स्वागत भी कह सकते हैं। जैसे मन मन में इस तरह से कहना कि मन मन में कह रहा है तो वो दर्शकों को तो सुन जाएगी लेकिन किसी और को नहीं सुनेगी। या फिर आकाश भाषित के रूप में बात करना कि जैसे आकाशवाणी हो रही है, वहां से आवाज हो रही है, तो इस प्रकार की जो विषय वस्तु है वो अश्राव्य होती है। अब इसी संदर्भ में आकाश भाषित की भी एक बात आती है। तो आकाश भाषित क्या होता है, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है और आपने नाटक तो निश्चित रूप से अब तक पढ़े ही होंगे, दो चार नाटक तो आपने संस्कृत साहित्य के पढ़े होंगे, तो उनमें आप देखते होंगे कि कई जगह आकाश भाषित का प्रयोग किया जाता है। ऐसा लगता है कि आकाश से कोई शब्द आया है और जो पात्र है वो आकाश में ही बात करता है। तो किम ब्रवीष्येवम् इत्यादि विना पात्रं ब्रवीति यत् श्रुत्वा श्रुत्वेवानुक्तमप्येक तत् तत् स्यात् आकाश भाषितम। जहां पर पात्र के बिना ही मंच पर कोई पात्र नहीं है, फिर भी जो एकमात्र इकलौता पात्र है वो ऐसा कहता है कि क्या कह रहे हो, ऐसा बोलकर फिर वो जो आकाश भाषित के रूप में बात करता है, ऐसा लगता है कि आकाश में कोई है और वो जो पात्र है वो उसकी बात भी बताता है और अपनी बात भी दर्शकों को बताता है। तो मंचस्थ पात्र ऐसे पात्र से बातें करता है जो सामाजिक के लिए भी अदृश्य है। तो इस प्रकार का होता है आकाश भाषित। अब ये इसको आप मोनोलॉग्स भी कह सकते हैं, जो एकांकी नाटक होते हैं, एक पात्रीय नाटक होते हैं जहां पर केवल एक पात्र होता है लेकिन पूरे नाटक का मंचन हो जाता है, जैसा कि भाण में होता है संस्कृत नाट्य में। तो ये भाण के अंतर्गत अत्यधिक प्रसिद्ध है आकाश भाषित, उसी के द्वारा पूरे पूरे नाटक का मंचन हो जाता है। तो ये सारा जो विवेचन है वो दशरूपककार के द्वारा प्रथम प्रकाश में किया गया है और परीक्षा की दृष्टि से भी ये अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो मैंने मूल पुस्तक से आपके लिए जो उपयोगी विषय थे उनको यहाँ पर संक्षिप्त रूप से और सरल शब्दों में आपको समझाने का प्रयास किया है। आशा है आपको ये समझ आया होगा। फिर भी अगर आपको कोई कठिनाई है तो आपके कमेंट्स सादर आमंत्रित हैं, आप अपने विचार मुझे बता सकते हैं, कोई कठिनाई है तो उसके विषय में पूछ सकते हैं। मैं यथासंभव आपके प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करूंगी। तो इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त कर रहे हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।